सो गाइज आज के वीडियो के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं S L V B L seven के बारे में। जैसे कि एम्पलीफायर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है और यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस एम्पलीफायर का प्राइस कितना होगा और इसमें हम कितने वाट का स्पीकर चला सकते हैं, एक बेस या फिर दो बेस या फिर यहाँ पर टॉप से रिलेटेड एक टॉप और दो टॉप कितने वाट तक हम इसमें चला सकते हैं। एंड यहाँ पर बात करेंगे इसमें हमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन मिल जाता है, जैसे कि डंपिंग फैक्टर, क्लास कौन सा एम्पलीफायर है, ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा और चैनल में अगर नए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock चैनल। दोस्तों बात करते हैं S L V B L seven के बारे में। सो यहाँ पर मैं आपको सारा चीज़ बताने वाला हूँ, प्राइस से लेकर पूरा स्पेसिफिकेशन, लोड कैलकुलेशन, पूरा टोटल। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा। एंड यहाँ पर साथ ही साथ मैं आपको बताऊँ दोस्तों, S L V B L seven का मैंने एक पिछले वीडियो बनाया था, तो उसका वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। उसमें मैंने ये बताया था कि S L V B L B L seven में सोलह सौ वाट का दो बेस चलेगा या नहीं, तो उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा सबसे ऊपर में। सो वो वाला वीडियो भी आप चेकआउट कर लीजिएगा अगर आपको देखना हो तो। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर S L V B L seven के बारे में। सो गाइस पहले मैं आपको ये बता दूं कि वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा, प्राइस जो है कहीं भी शो हो सकता है, कहीं भी शो हो सकता है, मेरे को भी पता नहीं है कि कहाँ मैं डालूंगा, कहीं भी शो हो सकता है। ओके, तो प्राइस जो है कहीं भी शो हो जाएगा, ब्लिंक हो जाएगा। सो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको प्राइस पता नहीं चलेगा। और कमेंट भी करेंगे तो मैं प्राइस जो है नहीं बताऊंगा कमेंट में, कमेंट में ऐसे बताता नहीं हूँ। आप जो है वीडियो को फुल वॉच करिए, आपको सारा डिटेल्स आपको पता चल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर S L V B L seven के बारे में। सो गाइस यहाँ पर फर्स्ट में हम जानते हैं स्पेसिफिकेशन के ऊपर और यहाँ पर लोड कैलकुलेशन के ऊपर। तो गाइज यहाँ पर इसका जो आउटपुट यहाँ पर हम देखते हैं इस एम्पलीफायर का, तो एट ओम्स के ऊपर आठ सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट है और फोर ओम्स के ऊपर बारह सौ पचहत्तर वाट का पर channel output and two ohms के ऊपर सत्रह सौ वाट का पर channel output. And bridge mode के बारे में बात करते हैं तो एट ओम्स से पच्चीस सौ पचास वाट का आउटपुट मिलेगा और ब्रिज मोड फोर ओम्स के ऊपर चौंतीस वाट का आउटपुट मिलेगा। एंड इसका डंपिंग फैक्टर काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी अच्छा है यहाँ पर बेस के लिए, बेस भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, जो कि डंपिंग फैक्टर इसमें है एक हज़ार, जो कि काफ़ी अच्छा बेस आपको मिल जाएगा इस एम्पलीफायर में। क्लास एच का एम्पलीफायर है और एम्पलीफायर का वेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर बीस किलो का एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर S L V B L seven का जो है लोड कैलकुलेशन के ऊपर, जैसे कि हम इसमें बेस और टॉप कैसे चलाएंगे, कितने वाट तक का स्पीकर हम चला सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर हम पहले बात कर लेते हैं दो बेस के ऊपर। जैसे कि यहाँ पर अब दो बेस हम चलाते हैं, मतलब कि एक बेस एक चैनल में, एक बेस दूसरे चैनल में अगर हम चलाते हैं तो कितने वाट का स्पीकर हम लगाएंगे जो काफ़ी अच्छा बेस हमें मिल जाए। सो गाइस यहाँ पर आप साढ़े छः सौ वाट से लेकर के आठ सौ वाट का स्पीकर आप इसमें लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छा बेस आपको मिल जाएगा।
सो काफ़ी अच्छा यहाँ पर रहेगा, आप 800 वाट का दो बेस भी आप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपके पास हज़ार वाट का ए एस पावर वाला भी है तो आप एक हज़ार वाट का ए एस पावर वाला भी आप बेस स्पीकर चला सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर चार ओम के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों चार ओम के ऊपर आपको मिल जाता है बारह सौ पचहत्तर वाट। तो गाइस अगर आप यहाँ पर चार बेस चलाना चाहते हैं इस एम्पलीफायर में तो यहाँ पर आप 600 वाट का जो है आप चार स्पीकर चला सकते हैं, या फिर साढ़े छः सौ वाट का भी अगर आपके पास बेस स्पीकर है तो वो भी आप इसमें चला सकते हैं, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और इसका डंपिंग भी काफ़ी ज़्यादा है, एक हज़ार है, तो आपको बेस भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। सो यहाँ पर साढ़े छः सौ वाट का चार बेस भी आप चला सकते हैं, छः सौ वाट का चार बेस रहेगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर टूम्स के ऊपर। तो यहाँ पर टूम्स के ऊपर हमारा टॉप बन जाता है। तो यहाँ पर चलिए हम बात कर लेते हैं दो टॉप के ऊपर और चार टॉप के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर टूम्स के ऊपर हम बेस तो यहाँ पर रन कर नहीं सकते क्योंकि जो है छोटा वाटेज का एम्पलीफायर है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे टॉप के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों पहले हम बात करेंगे दो टॉप एंड चार टॉप के ऊपर। तो यहाँ पर अगर आप दो टॉप चलाते हैं, एक चैनल में एक टॉप और एक चैनल में दूसरा, मतलब कि एक टॉप, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे स्पीकर का जो वाटेज रहेगा वो रहेगा 500 वाट डुअल टॉप यहाँ पर हमारा बन जाएगा। और यहाँ पर एक एच एफ भी हमारा रहता है इस जो है टॉप में, तो यहाँ पर लगभग 1100 वाट का एक बॉक्स हमारा बन जाता है। तो यहाँ पर इस टाइप का हम इसमें जो है दो टॉप चला सकते हैं। अगर आपके पास 600 वाट का डुअल टॉप भी है और प्लस एच एफ भी है लगभग 100 वाट का, तो भाई उसको भी आप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर हम बात कर रहे थे दो टॉप के ऊपर, जैसे कि फोर ओम्स के ऊपर। और वहीं हम बात करते हैं टूम्स के ऊपर। अगर आप टूम्स में इस एम्पलीफायर को रन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको जो है लोड डालना है साढ़े तीन सौ वाट का डुअल टॉप, जैसे कि साढ़े तीन सौ प्लस साढ़े तीन सौ प्लस एंड यहाँ पर आपका जो है प्लस जो है एच एफ रहेगा, मतलब कि लगभग एक टॉप आपका सात सौ वाट के करीबन बन जाता है, लगभग थोड़ा सा ज़्यादा, जैसे कि पचास वाट का अगर आपका एच एफ होगा तो लगभग साढ़े सात सौ वाट का एक टॉप बन जाएगा। तो लगभग सात प्लस सात चौदह सौ एंड पचास पचास वाट का ट्यूनर आप मान के चलिए, लगभग पंद्रह सौ वाट का टूम्स के ऊपर लोड बन जाएगा। तो चार टॉप आप इस इस टाइप के जो स्पीकर रहेगा आपका तीन सौ वाट या फिर साढ़े तीन सौ वाट, चार सौ वाट भी रहेगा तो चल जाएगा, लेकिन आप जो है साढ़े तीन सौ वाट में यूज़ करिए, काफ़ी सही रहेगा, एम्पलीफायर गर्म नहीं होगा और काफ़ी अच्छा साउंड भी आपको मिल जाएगा। तो साढ़े तीन सौ वाट का यहाँ पर आठ स्पीकर आप चला सकते हैं, चार स्पीकर एक चैनल में, चार स्पीकर दूसरे चैनल में, जो कि पैरेलल कनेक्शन रहेगा, टूम्स के ऊपर आपका रन होगा, जो कि एट ओम्स वाले स्पीकर रहेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर, तो सारी चीज़ मैंने आपको बता दिया है। और दोस्तों यहाँ पर आपका जो स्क्रीन में आपको जो प्राइस शो हुआ है, प्राइस जो है ऊपर नीचे हो सकता है, मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं, हो सकता है आपके मार्केट में अलग प्राइस हो सके, मतलब हो सकता है एक दो हज़ार के आसपास जो है ऊपर नीचे हो सकता है। तो यार आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लाइक शेयर करिएगा जरूर, और नीचे कमेंट में बताएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। बहुत सारे कमेंट आप मतलब कि आप जो है आप करिए, और आपके ऊपर जो मैं आपको वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा आपके टॉपिक के ऊपर, लेकिन जो है सवाल जो है कुछ यूनिक होना चाहिए, हटके होना चाहिए, जो मेरे को भी अच्छा लगे। तो चलिए कमेंट जरूर करिएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।